और लोग हैं जिनका आपका समन्द regular रहने वाला है तो है डोनर मंत्राले के नए मंत्री सिमान जी के सिन रेडी जी और उनके साथ M.O.S. बैठे हैं सिमान B.L. वर्मा जी तो ये परिशे भी आपके लिए बहुत जरूरी है साथियों कोरोना से नौर्थ इस्ट में आप सभी किस प्रकार से इनोवेटिव आइडियाज के साथ इससे निपटने के लिए जो मेहनत कर रहे हैं आपने जो योजराय बनाई हैं जो साकार किया है उसका विस्तार से आपने वर्णन किया आप लोग अरिक प्रजार से पुरा देश और विशेश करके हमारे हिल्ट वर्कर्स हर ने हर किसे ने अपनी अपनी जिम्मेवाई निभाने के लिए कत डेड़ साल से लगातार परिश्रम किया है नौर्थ इसकी भावगलिक चुनाउतियों के बावजूत टेस्टिंग और ट्रिट्मेंट से लेकर वैक्सिनेशन का इन्फा स्थेक्टर तयार किया रहा है और विशेश रुप से आज मैंने देखा कि आपने जिस प्रकार से इठीक है चार राज्यों को भी इंप्रूव करना बाती है लिकिन बाकियोंने बड़ी सेंसिटिविटी के साथ वेस्टेज को बहुत बड़ी मात्रा में रोका इतना ही नहीं आपने हर वायरल में से मैक्सिमम यूटिलिटी का मिकाम किया और एक प्रकार दे आपने प्लस प्रयास किया तरह सेंसिटिविटी से हैंडल किया है इसलिए मैं आपके सभी हेल सेक्टर में काम करने वाले साथियों को बढ़ाई देता हूँ और जिन चान राज्यों में अभी कुछ कमी मैसूस हो रही है वहाँ पर भी बहुत अच्छे ढंग से इस काम को किया जाएगा ऐसा मुझे पुरा विश्वास है सात्यों बरतमान परिस्तिती से हम सब भली भाती परिचीत है कोवीड की दूसरी लहर के दोरां अलग-अलग सरकारों द्वारा मिलकर जो सामुई प्रियास किये हैं और उसका परिणाम भी दिख रहा है लेकिन नौर्थ इसके कुछ जिले ऐसे हैं जहां संक्रमन के मामलों में बढ़ोतरी दर्ज की या रही है इन संकेतों को हमें पकड़ना होगा हमें और सतर्क रहने के ज़रूत है और लोगों को भी लगातार सतर्क करते रहना पड़ेगा संक्रमन को फैलने से रोकने के लिए हमें माइक्रो लेवल पर और सक्त कदाम उठाने होंगे और अभी हैमनता जी बता रहे थे कि उन्होंने लोगडाउन का रास्ता नहीं चुना माइक्रो कंटेन्मेंट जोन का रास्ता चुना छे हजार से अधिक माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाए इसके एकार रिस्पांसिबिल्टी तैप हो सकती है उस माइक्रो कंटेन्मेंट की जोन का जो इंचार्ज होगा उसे पूछ सकते कैसे घडबड हुआ क्यों नहीं हुआ कैसे अच्छा हुआ इसलिए जितना जोर माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर हम लगाएंगे हम इस परितिती से जल्दी बहार आएंगे और बीते डेड़ साल में जो अनुभव हमें मिले जो बेस प्रक्टिस हमने देखी है हमें उसका भी पूरा इस्तमाल करना होगा कि देश के अलग अलग राज्योंने भी नहीन इनुवेटिव तरीके चुना है आपके राज्य में भी कुछ जीने होंगे कुछ गाउं होंगे कुछ अफसर होंगे जिन्नोंने बड़े इनुवेटिव तरीके से इन चीजों को हैंडल किया होगा ये बेस प्रक्टिस को नजर रखनी होगी क्योंकि यह बिल्कुल बहुरूपिया है बार बार अपने रंग रूप बदल देता है और उसके कारण हमारे लिए भी चुनोतियां खड़ी करता है और इसलिए हमें हर वेरियंट पर बहुत बारीकी से नजर रखनी पड़ीगी है मुटेशन के बाद ये कितना परेशान करने वाला होगा इस बारे में एक्सपर्स लगातार स्टडी कर रहे हैं पूरी टीम हर बदलाव पर नजर कर रही है ऐसे में प्रिवेंशन और ट्रीट्मेंट ये बहुत जरूरी है इन दोनों से जुड़े उपायों पर ही हमें हमारी पूरी सकती लगानी है पूरा फोकस इनी चीजों पर करना है वाइरस का प्रहाद वो दोगज की दुरी मास्क और वैक्सिनेशन के कवच के सामने कमजोर पड़ जाएगा और यह हम पिछले धेड़ साल के अनुभव से देखा है वही टेस्टिंग ट्रैकिंग और ट्रीट्मेंट इसकी जो हमारी रणदिती है जो हमारा इंफर सक्क्तर है वो अगर बहतर होगा तो जादा से जादा जीवन बचाने में हम सफल रहेंगे यह पूरी दुनिया के अनुभवों से प्रमानित हो चुका है और इसलिए हमें हर नागरिक को कोरोना बचाव के लिए बने नियमों का पालन करने के लिए निरंतर प्रोच्षाइद करते रहना होगा समाज के भी सिविल सुजाइटी के लोग हो दार्विक समाज के जिवन के आगे मुख्या लोग हो इन सबसे बार बार यह बाते आती रहें इसके लिए प्रयास करना पड़ेगा साथ्यों यह सही है कि कोरोना की वज़े से टूरिजम व्यापार कारोबार यह बहुत प्रभावित हुआ है लेकिन आज मैं बहुत जोर देकर कहूंगा कि हिल स्टेशन में मार्केट्स में बीना वास्क पहने बीना प्रोटोकल का अमल किये बिना भारी बीड का उमड़ा मैं समझता हूं यह चिंता का विशाय ठीक नहीं है कई बार हम यह तर्क सुनते हैं और कुछ लोग तो बड़ा सीना तान करके बोलते हैं अरे भाई तीसरी लहर आने से पहले हम एंज्जोई करना चाहते हैं यह बात लोगों को समझाना जरूरी है कि तीसरी लहर अपने आप नहीं आएगी कभी कभी लोग सवाल पूते तीसरी लहर के क्या तैयरी की है तीसरी लहर के लिए आप क्या करेंगे आज सवाल यह होना चाहिए हमारे मन में कि तीसरी लहर को आने से कैसे रोकना है हमारे प्रोटोकॉल को चुस्ती से कैसे अमल करना है अगर और ये कोरोना ऐसी चीज है वो अपने आप नहीं आती है कोई जाकर के ले आए तो आती है और इसलिए हम अगर इन चीजों को बना बर सावधानिक करेंगे तो हम दीसरी लहर को ही रोक पाएंगे आने के बाद क्या करेंगो एक विशह है लेकिन आते हुए रोकना ये प्रमुख विशह है और इसके लिए हमारे नागरिकों में सजप्ता, सतर्प्ता, प्रोटोकॉल का पालन इस पर हमने थोड़ा सा भी कॉंप्रोमाईज नहीं करना है और एक्सपर्ट भी बार बार ये चेतामनी दे रहे हैं कि असावधानी, लापरवाई, भीड़भार ऐसे कारणों से कोरोना संक्रमन में भारी उचाला सकता है और इसलिए ये जरूरी है कि हर स्तर पर हर कदम गंबिरता के साथ उठाए जाए अधिक भीड़वाले जो आयोजन रूख सकते हैं उनको हमें रोकने का प्रयास करना चाहिए सात्यों केंदर सरकार द्वारा चलाए जा रहे सबको वैक्सिन, मुप्त वैक्सिन अभ्यान की नौर्थिस्ट में भी उतनी ही एहमियत है तीसरी लहर से मुकाबले के लिए हमें वैक्सिनेशन की प्रक्रिया तेज करते रहना है हमें वैक्सिनेशन से जुड़े ब्रह्म को दूर करने के लिए सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, सैक्षणिक जितने भी लोग हैं, जितने भी सेलिब्रिटीज हैं सब को हमने जोड़ना है हर एक के मुँ से इस बात को नीचे प्रतारित करना है और लोगों को मुबिलेज भी करना है अभी नौर्थिस्ट के कुछ राज्यों में टीका करों को लेकर सरानिये काम हुआ है मैंने प्रारण में भी कहा जहां कोरोना का संक्रमन फैलने का खत्रा जादा है वहां वैक्सिनेशन पर और भी बल दिया जाए साथियों हमें टेस्टिंग और ट्रिक्मेंट से जुड़े इंफासेक्टर में सुधार करते हुए आगे चलना है इसके लिए हाली में केबिनेट ने 23,000 करोड रुपिये बारत सरकार ने 23,000 करोड रुपिये का एक नया पैकेज भी स्विकृत किया है नौर्थ इसके हर राज़ को इस पैकेज से अपने हेल्थ इंफासेक्टर को बजबूत करने में बहुत मदद मिलेगी इस पैकेज से नौर्थ इस्ट में टेस्टिंग डानिस्टिक जीनॉम सिक्वेंसिंग इसको बहुत बढ़ावा मिलेगा जहां केस बढ़ रहे हैं वहां तुरंथ आईस्यू बेड केपरिसेटी बढ़ाने भी इससे मदद मिलेगी विशेश रूप से हमें ऑक्सीजन पर पीडियाट्रिक केर से जुड़े इंफासेक्टर के निर्मार के लिए तेजी से काम करना होगा पीएम केर्स के माद्यम से देश भर में सेक्ड़ो नए ऑक्सीजन प्लांट्स लगाए जा रहे हैं और मुझे खुशी हुई आप सभी मुख्यमंत्रियों ने इस काम में जो तेजी से प्रगद्धी हो रही है इसके लिए बहुत संतोस व्यक्त किया नौर्थ इसके लिए करीब डेड़ सो प्लांट्स विक्रूत हुए है मेरा आप सभी से आग रहे हैं कि ये जल्द से जल्द पूरे हो कहीं कोई बाधा ना आये इस पर भी एक द्रश्टी रखे और इसके लिए आवसे जो मेंट पावर है स्कील मेंट पावर है इसको भी तुरंट साथ साथ तैयार कर लीजिए ताकि बात में जाकर के वो दिक्कर ना आए नौर्थ इसकी भावगलिक स्थिति को देखते हुए अस्थाई अस्पताल बनाना भी बहुत जरूरी है एक और अहम विशह है जो से मैंने प्रार्ण में कहा और फिर भी एक बैन वाव ले किया ट्रेन मेंट पावर का जो आक्सिजन प्लांट लग रहे हैं जो आई सिउ वाड बन रहे हैं जो नई मशीने ब्लॉक स्थर के अस्पतालों तक पहुचाई जा रही हैं उनको सुचान रूप से चलाने के लिए ट्रेन मेंट पावर भी आवशक है इससे जुड़ी जो भी मदद आपको चाहिए केंद्र सरकार वो उपलब्द कराएगी साथियों आज हम पूरे देश में 20 लांस से अधिक टेस्ट प्रतिदिन करने की एक संता तक पहुँच चुके हैं नौर्थ इसके हर जीले में विशेश रुप से अधिक प्रभावी जीलों में टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्टर को प्रत्विक्ता के आधार पर बढ़ाना होगा यही नहीं रेंडम टेस्टिंग के साथ साथ हम क्लस्टर वाले ब्लॉक में एग्रेसिव टेस्टिंग करें इसको लेकर भी हमें जरूरी कदम उठाने चाहिए मुझे पुरा विश्वास है कि हम सब के सामोही प्रयासों से देश की जनता के सहीयोग से हम कोरोना संक्रमन को सीमीत रखने में जरूर सफल होंगे मैं फिर एक बार आज बिस्तार से नौर्टिस की चर्टा करके बहुत स्पेसिफिक विश्व पर हम चर्टा कर पाएं मुझे विश्वास है कि इन चीजों से आने वाले दिनों में नौर्टिस में जो थोड़ी बड़ोतरी दिख रही है उसको तुरंत रोकने में हमारी पूरी टीम काम करेगी और सफलता मिलेगी एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और मेरी आपको बहुत सुपकामना है जल्दी से मेरे नौर्टिस के भाई बैन करोना से मुक्ति का आनंद ले मान्य प्रधान मंत्री जी धन्यवाद हम यहाँ पर मिटिंग समाप्त करते प्रधान मंत्री नरेंद रमोदी को आप सुन रहे थे जिन्नोंने कुरोना पर यह बैठक की और आजर्चियों के सियम से बात चीत की कि किस तरही के से कुरोना की तीसरी लहर को रोखना है जो लापरवाही की तस्पीर आ रही है, उस पर भी प्रधान मंस्री नरेंदर मूदी ने एक बार फिर से चिंता जाहिर की और ये कहा कि टीका लगवाना पहले तो सबसे जादा जरूरी है, सासी सास लोगों को भी जागरूग करने की जरूरत है उन्होंने एक और महत्वपूर्ण बात कही कि लॉकडाउन अब अलग-अलग राज्चों ने जैसे किया की कंटेंटमेंट जोन बनाए अब उस दिशा में भी जरकारें आगे बढ़ सकती हैं लग-अलग राज्चों की लॉकडाउन से अच्छा है कि जिस जिस जगहों पर कुरूना के केसिस ज्यादा आ रहे हैं वहाँ पर कंटेंटमेंट जोन बना दिया जाए फिर जवाब देही तै की जाए कि वहाँ से कोई भी केसिस बाहर नहीं जाए ताथी साथ ठीके से ही उन्होंने कहा तीसरी लेर का जो खत्रा है वो रुकेगा इसलिए वैक्सिनेशन पर जो भ्रहम पहला जा रहा है उस भ्रहम में नहीं फसना है और ठीका जरूर लगवाना है जनता की सहियों की अपील भी प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी ने की कि लोग की भागेदारी इसमें बहुत जादा महत्वपूर है चाहे वो कोरोना के नियम मानने को लेकर हो या वैक्सिनेशन की प्रक्रिया में बढ़ चड़कर शामिल होने की प्रक्रिया हो उन सब में प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि लोगों को आगे आने की जरूरत है दो गस की दूरी बनाना अभी भी अनिवार है